जय श्री राम एवरीवन। आज विषय पर आने से पहले आपको एक किस्सा सुनाता हूँ जिससे ये प्रेरणा मिली कि इस video को बनाया जाए। जब हम स्कूल टाइम में अपनी पढ़ाई पूरी कर रहे थे तो सेवन्थ एट्थ की बात रही होगी। आ, हम हमारा नया सेशन स्टार्ट हुआ, नई क्लास में गए, वहाँ एक बच्चा हुआ करता था, तो वो फेल हो गए थे, तो उन्हें हमारे साथ पढ़ना पड़ा। जब वो साल ख़त्म हुआ, हम आगे बढ़ गए, हम नेक्स्ट क्लास में चले गए, लेकिन वो व्यक्ति फिर फेल हो गया, वो विद्यार्थी फिर रह गया। उसके बाद हम अगली क्लास में गए तो भी वो विद्यार्थी नहीं पास कर पाया, उत्तीर्ण नहीं हो पाया और सेम क्लास में रहा। तो आ, ऐसी कुछ धुंधली यादें उस बच्चे को लेकर दिमाग में थी और रिसेंटली मैं अपने किसी एक मित्र से मिला तो मेरे मित्र ने उसका नाम मुझसे मुझे याद दिलाया, कह रहे वो एक हमारे साथ पढ़ा करते थे, याद है? मैंने कहा हाँ याद है। तो बोले कि सोचो वो क्या कर रहा होगा। मैंने कहा भाई पढ़ने में तो वो अच्छे थे नहीं, तो कुछ खास नहीं कर रहे होंगे, व्यापार कर रहे होंगे, बाकी किसी जगह पे होंगे। बट uh, मेरे दोस्त ने मुझे बताया कि वो फ़िलहाल कंपनी सेक्रेटरी की पोस्ट पर है। तो मुझे ताज्जुब हुआ, ऐसे कैसे हो सकता है यार, इतनी बुरी हालत थी उसकी तो वो क्लियर नहीं कर पा रहे थे और वो इतनी अच्छी पोजीशन पे कैसे हो सकते हैं। तो उस हमारे दो मैं मेरी और मेरे दोस्त के बीच में शर्त लगी। उन्होंने उस व्यक्ति को बुलाया, उस हमारे जो एक और मित्र था जो फेल हो गया था उसको बुलाया, बात हुई उससे। तो मैंने उससे पूछा कि ऐसा क्या हुआ यार, मतलब जो तू इतना बदल गया, क्योंकि तीन साल लगातार फेल होने के बावजूद तू इस तरह पोजीशन अटेन कर पाया। उसने मुझे क्या कहा, उसने कहा कि जब मैं फेल हुआ एक साल, दो साल, तीन साल, एक वक्त ऐसा आया कि जब मेरा छोटा भाई मेरी क्लास में आ गया, और जब वो छोटा भाई मेरी क्लास में आया तो मुझे जो हीन भावना या जो इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स या जो लगा कि ये कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता, और उसके बाद उसकी काया पलट हो गई और उसने पढ़ना स्टार्ट किया और इतनी अच्छी पोजीशन को उसने अटेन किया। आज का विषय कुछ इसी चीज़ से जुड़ा हुआ है कि हमें प्रेरणा कहाँ से मिलती है। हर एक व्यक्ति में काबिलियत है, हर एक व्यक्ति कुछ ना कुछ जीवन में ज़रूर कर सकता है। परमात्मा ने आ, ज, अगर जन्म दिया है, जीवन दिया है, तो कुंडली में नवग्रह भी होंगे, बारह भाव भी होंगे और कहीं ना कहीं तो आपकी भी प्रतिभा छुपी होगी। वो प्रतिभा किसके द्वारा ढूंढी जाएगी, किस वजह से ढूंढी जाएगी, इसको कुंडली में कैसे देखते हैं, आज इसी विषय के बारे में बात करेंगे और विलंब नहीं करते हैं, आरंभ करते हैं आज की यात्रा।
हमारे पास कई ऐसे एग्जाम्पल हैं जिन्हें जीवन के शुरुआत में ये नहीं पता था कि उनके जीवन का उद्देश्य क्या होता है। जैसे गोस्वामी तुलसीदास जी के बारे में कहा जाता है कि जब उनकी पत्नी ने उनको कहा कि इतना प्रेम अगर आप भगवान से करते तो आप कहाँ पहुँच जाते, या कालिदास की कहानी है जहाँ पर उनका विवाह एक राजकुमारी से होता है और उसके बाद उन्हें ज्ञान होता है, पता लगता है कि मुझे जीवन में क्या करना है। इतना ही नहीं, हनुमान जी की कहानी अगर आप रामायण में देखें तो जब तक सुंदरकांड से थोड़ा पहले जब जामवंत उन्हें बताते हैं कि उनमें क्या योग्यता है, तो उस योग्यता को जानने के बाद हनुमान जी ने वो किया जो वो आ, जो वो करते थे, जो उन्हें करना चाहिए था। उससे पहले उन्हें अपनी शक्तियों का ज्ञान नहीं था। तो ये शक्तियों का ज्ञान, प्रेरणा कहाँ से देखी जाती है, आज उसके बारे में बात करते हैं। देखिए, त्रिकोण भाव 159 कुंडली के बहुत इंपॉर्टेंट हाउसेस होते हैं। 159 159 पे जब भी बात होती है तो अलग अलग बातें सुनने को मिलती है। कुछ लोग बोलते हैं पांचवा भाव पूर्व जन्म के पुण्य का है, कुछ कहते हैं नवम भाव पूर्व पुण्य का है। जहाँ तक मैंने पढ़ा और मेरा जानना है, ये 159 की गुत्थी इतनी आसानी से नहीं सुलझ सकती। जैसे वो कहावत है ना, अंडा पहले आया या मुर्गी, अब उसके बारे में उत्तर कहाँ से देंगे आप, कौन पहले आया। उसी तरह से पंचम इम्पॉर्टेंट है या नवम, और कौन से पिछले जन्म के कर्मों का है, ये बताना आ, मुश्किल है। क्यों मुश्किल है समझना। पंचम भाव हमारी बुद्धि का है, इस पे तो खैर कोई डिबेट नहीं होती है, सब मानते हैं कि मंत्रणा शक्ति पंचम से देखते हैं। हमारे मानसिक कर्मों का विचार भी पंचम से किया जाता है। एक आपने शायद श्लोक सुना होगा, मनसा वत्सा कर्मणा करके होता है कि हम तीन तरह के कर्म कर सकते हैं, मन से किसी के बारे में सोच के, वचन से कहकर किसी को कुछ ऐसा कह दिया कि उसको चुभ गया, ये वा, वाचिक कर्म होते हैं, और तीसरा शरीर के द्वारा। तो यानी मानसिक कर्म नाम की भी कोई चीज़ होती है दुनिया में। अगर मन में कोई विचार आया है नेगेटिव या पॉजिटिव, उसी तरह की चीज़ें आप अट्रैक्ट करते हैं। तो पंचम भाव इस चीज़ को इंडिकेट करता है। पंचम भाव में अगर क्रूर ग्रह बैठे हैं तो आपके मन में चाहे ना चाहे नेगेटिव चीज़ें जल्दी आएंगी, और अगर पंचम भाव में शुभ ग्रह बैठे हैं तो पॉजिटिव चीज़ें जल्दी आएंगी। अब जो चीज़ें आएंगी, जो दिमाग में थॉट आएगी, उसके अकॉर्डिंग आप काम करेंगे। अगर वो काम करेंगे तो उसका फल मिलेगा, और जो फल मिलेगा इस जन्म में या अगले जन्म में, वो आपके नाइन्थ हाउस के द्वारा देखा जाता है। नाइन्थ हाउस भाग्य का है, जो ये बताता है कि पिछले जन्म में हमने कितने अच्छे कर्म किए जिस वजह से हमें इतना अच्छा लक मिला।
अगर नाइन्थ हाउस वीक है तो इसका ये मतलब है कि पिछले जन्म में हमने कर्म अच्छे नहीं किए थे, जिस वजह से आ, अब हर काम करने में हमें परेशानी आती है। आपने देखा होगा कई लोग होते हैं कि हम बहुत डिजर्विंग है, लेकिन उसके बावजूद हमें वो पोजीशन नहीं मिल रही जो मिलनी चाहिए, राइट। हमसे हल्के लोग, हमसे कम योग्यता वाले लोग आगे पहुंच गए और हम अभी भी वहीं पर बैठे हैं, जबकि सब काबिलियत हम में है। तो यानी भाग्य नाम की कोई चीज़ तो होती है, और भाग्य ज्योतिष के अनुसार भाग्य बनता है आपके पिछले जन्म में किए गए अच्छे कर्मों से। तो नवम भाव पिछले जन्म में किए गए अच्छे कर्म हैं। पंचम भाव आपका सबकॉन्शियस माइंड है, जिसमें आपने पिछली बार जो नहीं कर पाए या जो करना चाहते थे वो कहीं ना कहीं बीज आपके दिमाग में है। लोग कहते हैं ना कि पढ़ाई कभी नहीं छोड़नी चाहिए, मैं सुनता हूँ कई बार, और ज्योतिष में तो हमने देखा है, हमारे कई विद्यार्थी हैं जिनकी उम्र तिहत्तर, पिचहत्तर, अस्सी साल तक की भी है, तो बोलते हैं कि आ, हम अब इसलिए पढ़ रहे हैं, अब तो हम क्या क्या इसको इस्तेमाल करेंगे, लेकिन आने वाले जन्म में जो अभी हम पढ़ेंगे उसके कारण हो सकता है हमारी बुद्धि अगले जन्म में तेज़ हो। यानी जो आपने इस लाइफ में किया, बौद्धिक क्षमता को जो शार्प किया, गुरु को जो इस्तेमाल किया, उससे अगले जन्म में पंचम भाव और बुध आपका अच्छा मिले। इस तरह से आप इसको देख सकते हैं। तो वापसी विषय पर आते हैं। तो पंचम भाव बुद्धि का है, मंत्रणा का है, और सबसे पहले आ, प्रेरणा मिलने का भाव भी पंचम भाव ही है। अब करना क्या है हमें? हमें ये करना है कि पंचम भाव पर फोकस करें, ये देखें कि वहाँ पर कौन सा नैसर्गिक शुभ ग्रह उस भाव पर दृष्टि डाल रहा है, उसके स्वामी को देख रहा है। जो भी वो ग्रह होगा वो जिन चीज़ों को सिग्निफाई करेगा उसके द्वारा प्रेरणा हमें मिलेगी। प्रेरणा देखो कई तरीके से मिलती है। जैसे अभी दो एग्जाम्पल मैंने दिए कि जीवन साथी ने प्रेरणा दी, जीवन साथी ने ऐसा व्यवहार किया कि व्यक्ति ने सब कुछ छोड़कर अपना फोकस करियर पे किया और उसके बाद गोस्वामी तुलसीदास और आ, कालिदास जी के साथ जो हुआ। आ, कई केस में एक जो केस मैंने बताया उसमें छोटे भाई ने दी, जो छोटे भाई ने दी उसका केस क्या था, उसका कर्क लगन था और उसके मंगल और बुध दोनों साथ बैठे थे। मंगल और बुध दोनों साथ थे, कर्क लगन की कुंडली थी। पंचमेश बुध था, मंगल था, क्षमा कीजिएगा, और वो बुध के साथ था। तो जब बुध या यूँ कहें कि तीसरे भाव ने जब उसको एक्टिवेट किया तब जाकर वो व्यक्ति अपने करियर में अच्छा कर पाया। इसी प्रकार अगर सप्तमेश या शुक्र पंचम भाव से संबंध बना रहा है और पंचम भाव में शत्रु राशि उसकी नहीं है, तो आप देखेंगे कि लाइफ पार्टनर के द्वारा, अपोजिट जेंडर के द्वारा, कई लोग आपने देखे होंगे कि जब अपोजिट जेंडर के द्वारा पढ़ाए जाते हैं, आ, अगर लड़का है तो अगर कोई मैम पढ़ा रही हैं या अगर लड़की है तो कोई सर पढ़ा रहे हैं, तो वो जल्दी कैच करते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी पत्रिका में शुक्र का प्रभाव, शुभ प्रभाव पंचम अथवा पंचमेश पर होना चाहिए।
इसी प्रकार अलग अलग भावों के अलग अलग प्रभाव होते हैं। मंगल का अगर प्रभाव आता है, मंगल shani नैसर्गिक क्रूर ग्रह है, तो सामान्यतः ये मान लिया जाता है कि अरे इनका प्रभाव है तो विद्या अध्ययन के लिए अच्छा नहीं है, जो कि सही बात नहीं है। सही इसलिए नहीं है क्योंकि जो इंजीनियर, जो बड़े बड़ी टेक्निकल नॉलेज वाले जो लोग हैं, कुंडली में shani mangal का प्रभाव मिलता है। वहाँ पर कंपटीशन, रिवर्स साइकोलॉजी जिसे बोलते हैं कि बच्चे के आगे बोलना कि तेरे बस की नहीं है, तू नहीं कर पाएगा, और फिर वो करता है, और फिर वो ऐसा करता है कि दुनिया देखती है। तो यानी कि कहीं ना कहीं क्रूर ग्रह भी यदि कुंडली में अच्छे भाव के स्वामी हैं, पंचमेश के मित्र हैं, अगर वो पंचम भाव से संबंध बनाए तो वो व्यक्ति या वो जो भी आप समझिए कि जिस भाव को वो ओन कर रहा है वो भाव आपको प्रेरणा देता है जीवन में आगे बढ़ने की। क्योंकि जब तक बुद्धि पर वो, वो विचार नहीं आएगा तब तक आप कर्म के द्वारा उसको प्रतिपादित नहीं कर पाएंगे, एग्जीक्यूट नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे केसेस में हमें ये देखना चाहिए कि पंचम भाव पे किस तरह के शुभ ग्रहों का प्रभाव है। और कई बार इसका उल्टा भी समझ लीजिएगा कि आप में प्रतिभा है, आप करना भी चाहते हैं, पर कोई ऐसा नेगेटिव नकारात्मक सोच वाला व्यक्ति मिल गया जो कह रहा है कि आप आ, आपको आपको गलत राय दे देता है, आपको आपके पथ से हटा देता है, उसके भी योग यहीं से देखना चाहिए। वो कैसे देखेंगे? जैसे एक एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, कर्क लगन की पत्रिका थी, पंचम भाव में shani rahu था। जातिका बहुत काबिल, बहुत योग्यता थी उस जातिका में, लेकिन पति हमेशा ये कहा करते थे कि तेरे बस की नहीं है, तू नहीं कर सकती, तुझ में कुछ नहीं है, तेरे में काबिलियत नहीं है, और उसने इस बात को ग्रहण भी कर लिया। क्यों? क्योंकि सप्तमाधिपति shani पंचम भाव में मित्र राशि का नहीं बैठा था। तो वहाँ पर ऐसे लोगों से हम ये तो नहीं कहेंगे कि दूर हो जाना चाहिए, पर बचना चाहिए। अपनी प्रतिभा के को अगर आपने एग्जीक्यूट करना है तो उनकी राय से थोड़ा दूर हटेंगे तो बेहतर रहेगा। बाकी अगली बार इसको अलग-अलग एग्जाम्पल चार्ट से मैं समझाऊंगा और नवम पंचम को अभी लंबा चलाएंगे। ये सीरीज़ बड़ी अच्छी जाने वाली है क्योंकि एक पाँच नौ में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके बारे में मैंने जहाँ तक अभी आ, किताबों में पढ़ा या जो मैंने गुरुओं से सुना, तो जितना मैंने सुना वो बहुत ज़्यादा है और जो मैंने पढ़ा वो बहुत कम। मिलते हैं अगली बार इसी विषय के साथ। अपना ध्यान रखिएगा। एक और बात, यदि आप इस चैनल पर नए हैं और ज्योतिष संबंधित और जानकारी चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपके लाइक हमें प्रोत्साहित करते हैं कि हम और बेहतर काम करें। ये video का अगर कंटेंट पसंद आया हो तो लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली बार, अपना ध्यान रखिएगा। जय श्री राम।
shani शुक्र का मित्र है, फिर भी इन दोनों का संबंध बुरा क्यों? यदि इसको समझना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए इस video पे क्लिक कर सकते हैं और हमारे लेटेस्ट video के लिए आप नीचे क्लिक कर सकते हैं। मिलते हैं अगली बार। जय श्री राम।